Hello everyone, welcome to Home India channel और आज के वीडियो में हम देखने वाले होम टूर पर इस ब्यूटिफुल 3B HKD house design that we have did in Dongagar, Chattisgarh और आज के वीडियो में सारी spaces देखेंगे elevations हो गया, living room हो गया, dining space हो गया, kitchen, bedroom, everything आज इस वीडियो में देखेंगे तो इस वीडियो को बिलकुल एंट तक देखते रहना क्योंकि आपको बहुत सारी tips and tricks मिलती रहेगी अपना घर design करने के लिए सबसे पहले हम घर के अंदर एंटर करते हैं तो इस रूम में एंटर करते हैं जो की है living come dining come puja's place तो सबसे पहले आके यह हमें corner space मिलती है जो की है living area, sofa area तो बहुत ही जादा cozy, बहुत अच्छा outcome मिलता है and then साथ में हमने यह accent chair जैसे यह plan किया हुआ है and then एक leatherite का finish क्योंकि घर में dog है तो leatherite के finish को हमने अपने sofa में use किया है and then वो ही continue होके हमारी dining में भी जा रही है तो क्या है कि अगर extra guest है तो मैं dining की chairs को pull करके अपने living area में ले आऊ और extra guest को accommodate कर सकता हूँ अगर नहीं है तो वो dining space हमारी अलग है और पूरे घर को हमने cohesive feel देने के लिए जादा से जादा patterns colors को repeat किया है बहुत जादा changes नहीं है तो आप देख सकरें जो sofa का color है वो dining chair का है जो dining top का color है वो हमारे TV cabinet का color है तो इससे क्या हो रहा है कि पूरी theme mind हो रही है and जो wall colors है वो बहुत minimal रखे है and then ceiling का color हमने contrast really change किया है और उसको बहुत highlighting element दिया है जो कि वो पूरे घर को एक बहुत ही अच्छा attractive element दे रही है और best part क्या है कि मैं living room में enter करते ही पीछे directly अगर मैं जाओंगा तो मैं पीछे directly अपनी garden space में पहुँच जाता हूँ क्योंकि बहुत अच्छी बात है बहुत ही जादा अच्छा feel देता है क्योंकि आप living से directly garden space में connected है and then client हमारे बहुत religious है तो northies में हमें जो हमारा पूजा space था उसके आगे अमने space रखी है proper तरीके से dining के बाद so that वो अगर वहाँ पे सामने समान रख रहे है या फिर उनका daily ritual रहता है वो कर रहे है तो उनके पास space है प्लस अगर gathering भी हो रही है तो वहाँ पे आप वो gather करके 5-6 लोग एक सान आपकी पूजा कर सकते है so जैसे मैं बता रहा था कि जो हमारा living space है वो directly connected हमारे garden space से है so मैं जैसे ही अराम से बहुत living spaces जारेकली आगया garden space में and then easily यहाँ पे हमने जो east side है यहाँ पे हमने तुलसी चारा plan किया हुआ है जो कि एक बहुत ही अच्छा element एक घर को बहुत अच्छे तरीके से बाइं करता है and then जो flooring में we have planned for this alternative grass and then quota stone जिससे बहुत ही एक natural feel मिल रहा है and then पूरी boundary wall में we have planned for profile lights जिससे एक enhancing element आपको अपने पूरे घर में मिल जाता है सारे जो plants लगे हुए वो अगी तरीके से एनहेंस हो जाते है so यह garden space एक बहुत अच्छा playing area बच जाता है बच्चों के लिए sitting area हो जाता है शाम को यह हमारा east side है तो morning की पहली light आती है यहां से तो यह garden area बहुत proper तरीके से use हो रहा है और साथ में मेरा यहां पे kitchen के लिए भी connected है तो मैं चाहूँ तो यहां से directly kitchen में भी जा सकता हूँ तो यह बहुत ही अच्छा space बना है जो family को बहुत जादा पुसंद है और वो बहुत जादा यूज़ करता है कर पा रहे हैं इस space को इस घर का सबसे पहला bedroom है हमारे दादाजी के लिए यह बहुत ही light और calm bedroom रखना था जो पूरे color tones थे हमें बहुत अर्दी रखना था एक bed था जो queen size चाहिए था हमें king size bed नहीं चाहिए था क्योंकि उनको अखेले use करना था plus उनको यह जो सबसे important है उनको एक seating corner अपने bed के पास में चाहिए था जो बहुत ही important था उनके लिए तो यह जो space बनी है यह बहुत ही अच्छी cozy space बनी है यह blind लगे हैं तो यह open करके बाहर directly road यहां से देख सकते हैं and then अगर उनको book पढ़ना या कुछ करना है तो if you have the lamp floor lamp तो अराम से यहां पर book पढ़ सकते हैं बहुत ही proper lighting मिलेगी and जैसे ही वो चाहें वो अपने bed में वापस जा सकते हैं जो कि उनके लिए बहुत easy और convenient है और इसमें हमने जो बहुत interesting play किया है साथ में आप देखेंगे जो flooring है यह flooring हमने बहुत ही economical tiles को एक pattern में design करके herring bow pattern में design करके लगाया so that it is looking very luxurious even though it is a very economical solution plus अब मैं बाकी पार्ट देखूँ इस room के उसको भी अगर मैं explore करूँ उसाथ में तो यह bed के side में जो पूरा circulation area है बहुत clear है सामे से circulation मैं सीधा washroom पे जा सकता हूँ plus मैं इस room के दूसरे पार्ट में देखूँ तो वो sliding board drop के साथ हमने यहाँ पे study table बनाई है उनको थोड़ा सा पढ़ने लिखने का शॉक है तो उनके लिए अगर यहाँ पर बैठ के कुछ लिखना है या पिर work करना या कुछ भी काम करना है तो उनके लिए separate यहाँ पे space मिली है और यही ledge जो continue हो रहा है वो आपका आगे बढ़ रहा है तो में को L-shape का में को पूरा working counter यहाँ पर मिल रहा है that is really really good तो यह और उसी के side में हमने आपके कुछ storage niches दी है पर decorative item अब इसके बाद जब मैं यहाँ से उठों तो में को यहाँ पर slider wardrobe मिली है so that means से क्या हो रहा है कि मेरा कभी भी जो space है अगर मैं open करता तो मैं पीछे हो जाता मैं टकरा जाता बैट से और because this is slider तो यह बहुत ही ज़ादा मेरी space saving solution है यह overall room है जो pastel color है cohesive look मिल रहा है वो इसको बहुत ही ज़ादा compliment कर रहा है इस laminate के color को यह laminate color हमने well makeup का use किया हुआ है mob color जो की पूरा एक earthy tone था room का जो brown shade में जा रहे थे light cream shade में जा रहे थे उससे यह attention पूरी अपनी तरफ लेके जा रहा है तो यह बहुत ही अच्छा space as a front clean में को मिल रहा है अब मैं इसकी कुछ details की बात करूँ तो यह जितना भी furniture है यह सारा factory made modular furniture है यह bed भी factory से बन किया है exact design किया था इसमें हमने यहाँ पे हलका सा textured back यूज किया है और थोड़ा सा एक अच्छा texture because यह bed bag हमारा सार टकराता है हम हाथ से छूते हैं तो एक texture add कर रहे है यह सारा furniture factory से बन किया कि साइट में दो से तीन दिन में install हो गया था जो कि बहुत बड़ी बात है अगर साइट में बनाते तो हो सकता हमें बहुत जादा time लगता है तो इसने हमारे overall project का time भी safe किया है प्लस जो loose furniture items है like chairs हो गए lamps हो गए यह ikea से हमने directly buy कर लिया सो वो आके सीधा सीधा install हो गए तो हमारी project की timeline shot हो गई और जो outcome है वो हमें बहुत standard और अच्छा मिला next video in this series is for your modular kitchen tour and master bedroom design जो already upload हो चुकी है और यहां पर आप जाके तुरन देख सकते हैं इन videos को और यह video के tour को home tour को continue कर सकते हैं and then इसके बाद हमारे को पूरी overall 30 by 50 इस घर की planning का video, kids bedroom design का video, elevation का video आपको मिलेगा आने वाले series में तो अगर उनको भी देखना है तो do subscribe home India channel for more such videos